Greetings everyone, welcome to the channel. Today I am back again with you with an interesting session on one-liners. बहुत बार ये क्वेश्चन हमारे मन में आता है कि एक लाइन में अपने Current Affairs को कैसे कंप्लीट किया जाए। बहुत सारे फैक्ट्स हैं। तो आज हम आपके साथ 11 इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स डिस्कस करने वाले हैं। फरवरी 2023 का पार्ट 1 है ये। Don't worry, there are going to be a lot of parts. If you want to know and you know you want to save your time कि नोट्स बनाना पड़े, इस चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करें, ये वीडियो को लाइक करें, क्योंकि ये Current Affairs सिर्फ और सिर्फ CLAT में नहीं, CUET में भी, DULLB में भी और तमाम लॉ एंट्रेंसेस में आपको मदद करने वाला है। पहला Current Affairs, बीजेपी के नेशनल प्रेसिडेंट जेपी नड्डा ने अभी एक बुक निकाली है। उस बुक का नाम क्या है? Modi shaping a global order in flux. तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि Modi shaping a global order in flux ये बुक किसने लिखी? बीजेपी के नेशनल प्रेसिडेंट जेपी नड्डा साहब ने लिखी। इसमें जो फोरवर्ड है वो हमारे external affairs minister S Jaishankar ने दिया। इस बुक के एडिटर्स सुजन चिनॉय, विजय चौठियावाला एंड उत्तम कुमार सिन्हा हैं। ये बुक डिबेट करती है कि नरेंद्र मोदी ने किस तरीके से डिसीजंस लिए जिसने भारत की इमेज को पूरी दुनिया में चेंज किया। तो ये हमें समझना ज़रूरी है और बुक के पब्लिशर विजडम ट्री हैं। तो ये चार इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हमने डिस्कस किए। बढ़ते हैं अगली न्यूज़ की तरफ। Employee state insurance corporation ESIC की वन नाइंटियथ मीटिंग कहाँ पे हुई थी? इसका करेक्ट आंसर है चंडीगढ़। किसने चेयर करी थी? हमारे union minister for labour and employment and environment forest and climate change Shri Bhupendra Yadav ji ने चेयर करी थी। तो भूपेंद्र यादव जी, ध्यान रखिएगा, दो मंत्रालय संभाल रहे हैं, एक union minister for labour and employment, दूसरा environment forest and climate change. इसमें minister of state for labour and employment, petroleum and natural gas, जो कि श्री रामेश्वर तेली जी हैं, वो भी मौजूद थे। तो याद रखना है 190 मुलाकात हुई है ईएसआईसी की, कहाँ पे? चंडीगढ़ में। अगली खबर, इन्फोसिस और माइक्रोसॉफ्ट ये दोनों कंपनीज आपस में टाई अप कर रहे हैं। और किस लिए टाई अप कर रहे हैं? ताकि ये नेक्स्ट जनरेशन डिजिटल सर्विसेज दे सके, यानी कि क्लाउड कंप्यूटिंग, क्लाउड ट्रांसफॉर्मेशन या एंटरप्राइज के क्लाउड ट्रांसफॉर्मेशन में दोनों एक अहम रोल प्ले कर सकें। और अगर इसकी माने तो ये 414 बिलियन डॉलर्स का न्यू प्रॉफिट ऐड कर सकता है अगर क्लाउड एडॉप्शन दोनों कंपनीज के द्वारा कराया जाए। तो याद रखना है इन्फोसिस की पार्टनरशिप माइक्रोसॉफ्ट के साथ हुई है। अगली खबर, फिलिप्स ने अपना नाम चेंज कर दिया, यानी फिलिप्स के जो डोमेस्टिक अप्लायंसेस बनते हैं अब वो वर्सूनी के नाम से जाने जाएँगे। ये जो नया नाम है ये वर्सूनी, ये एक न्यू इनिशिएटिव के रूप में आ रहा है क्योंकि सितंबर 2021 के बाद से डोमेस्टिक अप्लायंसेस वाली कैटेगरी फिलिप्स से अलग हो चुकी है। इसलिए ये कंपनी की विजुअल आइडेंटिटी चेंज कर रहा है सिर्फ, बाकी कंपनी का जो पूरा ऑब्जेक्टिव है वो चेंज नहीं होगा। तो ये याद रखना है कि होम अप्लायंसेस में, डोमेस्टिक अप्लायंसेस में फिलिप्स का नया नाम वेरसूनी है।
नेक्स्ट खबर, इंडिया और गुयाना ने ऑयल एंड गैस सेक्टर के लिए कोऑपरेशन साइन किया है। सवाल यह है गुयाना कहाँ लाई करता है? That lies in the continent of South America. अब लॉन्ग टर्म क्रूड परचेज के लिए भारत डेफिनेटली ऑप्शंस ढूंढ रहा है अदर दैन गल्फ कंट्रीज, और हमें बहुत हद तक रशिया पे भी लगातार रिलाई नहीं करना है क्योंकि हमारे ऊपर कंसिस्टेंटली वेस्टर्न कंट्रीज का प्रेशर है। तो इंडिया ने यहाँ पे गुयाना के साथ डील किया है ताकि वो ऑयल को एक्सप्लोर कर सकते हैं और इन्वेस्टमेंट प्रमोट कर सकते हैं। हमारे ऑयल मिनिस्टर हरदीप सिंह पुरी जी ने गुयाना प्रेसिडेंट मोहम्मद इरफान अली के साथ मीटिंग करी। ये सभी फैक्ट्स को डिस्कस करते हुए बढ़ते हैं अगली न्यूज़ की तरफ। वर्ल्ड बैंक ने यूक्रेन के बजट को काफ़ी मदद की है। 2.5 बिलियन डॉलर्स का एडिशनल ग्रांट दिया है US agency for international development US aid के माध्यम से, ताकि यूक्रेन के बजट में इतना पैसा डाल सकें ताकि एसेंशियल सर्विसेज उस कंट्री की डिसरप्ट ना हो। अगली खबर, पाकिस्तान ने अल्टीमेटली लोन ले ही लिया चाइना से। पाकिस्तान के फाइनेंस मिनिस्टर इशक दार ने यह कहा कि 700 मिलियन डॉलर्स का हमें लोन मिला है चाइना डेवलपमेंट बैंक से। आईएमएफ ने तो मना कर दी, चाइना के डेवलपमेंट बैंक ने इनको लोन प्रोवाइड किया है और ये कहते हैं कि ये लोन लाइफ लाइन है। तो finance minister of Pakistan Ishaq Dar loan by China 700 million dollars by China Development Bank. Next current affairs. Meesho. Meesho एक प्राइवेट कंपनी है, एक ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है जो कि Bengaluru based Fashioneer Technologies Private Limited द्वारा ओन्ड है। इसका एक अग्रीमेंट हुआ हमारे मंत्रालय मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के साथ, जहां पे ये सेल्फ हेल्प ग्रुप्स के द्वारा बनाए गए जो भी प्रोडक्ट्स होते हैं, जो भी हमारे आत्मनिर्भरता को दर्शाते हैं, उनको ये अपने प्लेटफॉर्म पे सेल करेगा। यानी Deendayal Antyodaya Yojana, national rural livelihood mission के तहत जो भी कोई प्लाट चीज़ें प्रोडक्ट्स बना रहे हैं, मीशो उसको मार्केट करने में मदद करेगा। तो याद रखिएगा किस कंपनी ने मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के साथ पार्टनरशिप करी है, that is Meesho. आगे बढ़ते हैं। भूटान में सबसे पहले डिजिटल सिटीजन वहां के प्रिंस हैं। Bhutan national digital identity mobile wallet में जो प्रिंस हैं ग्यालसे जिग्मे नामग्येल वांगचुक, ये फर्स्ट डिजिटल सिटीजन बने हैं भूटान के। भूटान अपने डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर को मॉडर्नाइज करना चाहता है और ऐसा पहला हिमालयन किंगडम बन गया है जिसने first ever digital citizen recognise किया हो।
वॉशिंगटन ने अपने नए नॉमिनेशन के बारे में बताया है अजय बांगा साहब, जो कि मास्टर कार्ड के चीफ रह चुके हैं, ये वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट के लिए नॉमिनेट हो चुके हैं, क्योंकि करंट प्रेसिडेंट डेविड मालपास जो है वो समय से पहले रिजाइन करने वाले हैं। तो याद रखिएगा, वॉशिंगटन ने अजय बांगा का नाम सजेस्ट किया है, ये मास्टर कार्ड के चीफ हैं। अब ट्रेडिशनली वर्ल्ड बैंक के जो भी प्रेसिडेंट रह चुके हैं वो अमेरिकन रह चुके हैं और इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के जो भी चीफ रह चुके हैं वो यूरोपियन रह चुके हैं। तो अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसा लगा और आईएमएफ के चीफ का नाम भी मैं आपसे Current Affairs में कमेंट सेक्शन में जानना चाहूँगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, शॉर्ट में स्वीट में समझ में आया है, तो प्लीज़ इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। This was Harshvardhan Tripathi signing off from today's session. I'll see you guys in the next.